Hello friends, welcome back to another lecture on statics IQ. Statics IQ में आप सभी का स्वागत है। जैसा कि आप सभी ने देखा है थंबनेल में, आज हम बात करने वाले हैं फीफा विश्व कप 2022। जी हाँ, अभी हाल ही में फीफा विश्व कप 2022 का समापन हो चुका है। इसमें Argentina ने दोस्तों जो 2022 का फीफा विश्व कप Qatar में जो खिताब जीत चुके हैं। तो दोस्तों आज के सेशन में हम बात करने वाले हैं फीफा विश्व कप 2022 के ऊपर। आपके आने वाली आगामी 2023 में, जी हाँ 2023 में जो भी एग्जामिनेशन होने वाली है, वह चाहे एसएससी की हो या अदर स्टेट के किसी प्रकार की एग्जामिनेशन एग्जामिनेशन होती है, उनमें यह टॉपिक से दोस्तों क्वेश्चन संभवतः पूछा ही जाने वाला है, क्योंकि आज के सेशन से आपके यहाँ पे एक नंबर कवर होने वाला है। जी हाँ, एक नंबर यहाँ से कवर होने वाला है। फीफा विश्व कप Qatar जो 2022 में आयोजन हुआ है, उससे क्वेश्चन आपके आगे आने वाली 2023 में दोस्तों एग्जामिनेशन में एक क्वेश्चन कंफर्म पूछा जाने वाला है। तो दोस्तों आज हम बात कर रहे हैं फीफा विश्व कप 2022 का, तो हम इसके संदर्भ में जो पीछे जो पृष्ठभूमि है उसके ऊपर बात करने वाले हैं। फिर अंत में दोस्तों आपको क्वेश्चन क्विज दी गई है जो 2022 से रिलेटेड जो जो क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं, तो बने रहिएगा वीडियो के अंत तक। और हाँ, यदि आज ही आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर लीजिएगा, ताकि आपको आने वाले जो भी वीडियो की नोटिफिकेशन सही समय से मिल सके और आप अपनी जो दावेदारी है देखकर दावेदारी जो कंपटीशन एग्जाम में अपनी दावेदारी दोस्तों रख सके। चलिए दोस्तों बात करते हैं फीफा विश्व कप जो 2022 है उस पर बात करने से पहले हम इसके संदर्भ में बात करते हैं कि जो बाईसवें फीफा विश्व कप का आयोजन 20 नवंबर से 18 दिसंबर 2022 तक Qatar में किया गया। तो, तो दोस्तों जो 2022 में फीफा का वर्ल्ड कप हुआ है उसका आयोजन या आयोजन स्थल कहाँ है, तो आयोजन स्थल Qatar Qatar में हुआ है। और यह जो बाईसवें जो जो संस्करण है, संस्करण की बात की जाए जो फीफा विश्व कप का संस्करण कौन सा है, तो बाईसवां संस्करण है। और दोस्तों 20 नवंबर से लेकर 18 दिसंबर तक इसका आयोजन किया गया है। चलिए दोस्तों अगले फैक्ट के ऊपर बात करते हैं। यह अरब दुनिया और मुस्लिम दुनिया में आयोजित होने वाला पहला विश्व कप है। तो दोस्तों अरब दुनिया में या जो मुस्लिम दुनिया में होने वाला पहला विश्व कप है और इसका आयोजन कहाँ पे किया गया है, Qatar दोहा। जी हाँ, Qatar के अंदर इसका आयोजन किया गया है। तो अब की बार आठ ग्रुप में बत्तीस टीमों ने भाग लिया। जी हाँ, आठ ग्रुप थे और उनमें बत्तीस टीमों ने भाग लिया है। जबकि जो 2026 में होने वाला है उसमें या तेईसवें जो संस्करण होगा उसमें 48 टीमों द्वारा भाग लिया जाएगा। तो दोस्तों इस बार जो टीमों द्वारा भाग लिया गया है उनकी संख्या है थर्टी टू। बत्तीस टीमों ने बत्तीस टीमों थी टीमें थी दोस्तों और आठ ग्रुप थे। आठ ग्रुपों में बत्तीस टीमों ने भाग लिया है। जबकि 2026 में जो तेईसवां संस्करण का आयोजन किया जाएगा उसके अंदर फीफा वर्ल्ड कप दो जो होने वाला है उसमें अड़तालीस टीमों के द्वारा भाग लिया जाएगा। चलिए अगले फैक्ट के ऊपर बात करें। 18 दिसंबर 2022 को फ्रांस और Argentina के बीच Qatar के राष्ट्रीय दिवस Qatar के राष्ट्रीय दिवस के अवसर पर Lusail stadium में फाइनल मैच खेला गया। तो दोस्तों फाइनल किन किन टीमों के मध्य है, तो फ्रांस टीम फ्रांस व Argentina के मध्य फाइनल होता है, जिसमें Argentina दोस्तों Argentina ने बाजी मार ली और जो Qatar 2022 का खिताब जीत लिया है।
फाइनल कब होता है? 18 दिसंबर 2022 को। और दोस्तों किस स्टेडियम में होता है? तो यह Qatar के ही दोस्तों Lusail stadium, जी हाँ Lusail stadium में इसका आयोजन किया जाता है, तो यह भी आपको पता होना चाहिए। चलिए अगले फैक्ट के ऊपर बात करें, जो FIFA world cup 2022 में आयोजन हुआ है, इसका आदर्श वाक्य क्या है? तो दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाना लगभग तय है। यह क्वेश्चन दोस्तों आपको आगे आने वाले आगामी एग्जाम में देखने को मिलने वाला है। तो दोस्तों इस क्वेश्चन को स्टार लगा लीजिए क्योंकि यह क्वेश्चन छपने वाला क्वेश्चन है। तो क्वेश्चन है कि आदर्श वाक्य FIFA world cup 2022 का क्या है? तो वह है एक्सेप्ट अमेजिंग। जी हाँ, एक्सेप्ट अमेजिंग क्वेश्चन है जो आदर्श वाक्य है जो कि FIFA world cup 2022 का है। इसका हिंदी में हम बात की जाए तो कमाल की अपेक्षा करें, यह आदर्श वाक्य है। फिर बात करते हैं बाईसवें FIFA world cup 2022 का नारा क्या है? तो नारा है नाउ इज ऑल, अब सब कुछ है। जी हाँ, जो अब दोस्तों हमने देखा है नारा, तो नारा है नाउ इज ऑल और आदर्श वाक्य क्या है? आदर्श वाक्य एक्सपेक्ट अमेजिंग है। चलिए अगले जो फैक्ट के ऊपर बात करें, इसका आयोजन Qatar के पांच शहरों के आठ स्टेडियम में किया गया है। तो दोस्तों Qatar में ही इसका संपूर्ण आयोजन किया गया है और Qatar के आठ स्टेडियमों में इसका आयोजन किया गया है। Argentina ने फुटबॉल विश्व कप 2022 के फाइनल फाइनल में फ्रांस को पेनल्टी शूट आउट में चार दो से हराया। जी हाँ, जो Argentina ने फुटबॉल विश्व कप 2022 के फाइनल मैच में Lusail stadium में फ्रांस को पेनल्टी शूट आउट में चार दो से हराया है, यह भी आपको पता होना चाहिए। यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। दोस्तों बात की जाए जो फाइनल मैच था उसमें नब्बे मिनट तक दोनों टीमों ने दो दो की बराबरी की। जी हाँ, नब्बे मिनट तक दोनों टीमों ने, चाहे वह फ्रांस की बात की जाए या दोस्तों यहाँ दोनों टीमों ने दो दो की बराबरी की है। एक्स्ट्रा टाइम जो दिया गया दोस्तों, टाई मैच हुआ, तो इस टाई मैच होने के कारण इनको एक्स्ट्रा टाइम दिया गया। उस एक्स्ट्रा टाइम में भी दोनों ने तीन तीन की बराबरी की। जी हाँ, तीन तीन जो गोल किए दोनों टीमों ने और बराबरी की। फिर इसके बाद होता है पेनल्टी शूट आउट, और पेनल्टी शूट आउट में लियोनेल मेसी ने दो गोल करके फुटबॉल विश्व कप का खिताब अपने नाम किया। जी हाँ, Argentina की टीम ने जो जो खिलाड़ी हैं लियोनेल मेसी, उन्होंने दो गोल करके फुटबॉल विश्व कप का खिताब अपने नाम कर लिया है। छत्तीस साल बाद, जी हाँ, छत्तीस साल बाद Argentina ने फुटबॉल विश्व कप का खिताब जीता है। तो दोस्तों यहाँ से क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि छत्तीस साल बाद में जो Argentina ने यह खिताब जीता है, तो यहाँ से क्वेश्चन पूछा जाना ही तय है। चलिए आगे बढ़ते हैं और अब कुछ जो फुटबॉल के आरंभ के संदर्भ में बात करते हैं, पृष्ठभूमि पे बात करते हैं, तो वह है कि फुटबॉल का आरंभ इंग्लैंड में माना जाता है। जी हाँ, जो फुटबॉल खेल खेला जाता है जिसका आरंभ या शुरुआत की है वह इंग्लैंड देश के द्वारा की गई है। चलिए बात करते हैं अगले फैक्ट के ऊपर। यही विश्व का पहला फुटबॉल क्लब, जी हाँ, विश्व का पहला football club Sheffield football club का गठन हुआ था। तो विश्व में सबसे पहले फुटबॉल क्लब का गठन कहाँ हुआ था? तो जिस जिस देश में फुटबॉल का आरंभ होता है वहीं जो इसका आरंभ किया गया, जो फुटबॉल क्लब का उसका नाम है शेफील्ड फुटबॉल क्लब, जिसका जिसका दोस्तों गठन किया गया है वह इंग्लैंड में किया गया है। फिर बात करते हैं कि जो ये FIFA world cup या जो फुटबॉल संबंधी जितने भी टूर्नामेंटों का आयोजन करवाया जाता है वह किसके द्वारा करवाया जाता है? तो दोस्तों वह FIFA के द्वारा करवाया जाता है। तो दोस्तों इस FIFA की फुल फॉर्म भी आपको पता होनी चाहिए। तो FIFA की फुल फॉर्म है federation international de football association. जी हाँ, federation international de football association इसकी फुल फॉर्म है और यह विश्व की सबसे बड़ी फुटबॉल संस्था है। जी हाँ, विश्व की सबसे बड़ी फुटबॉल संस्था कौन सी है? तो वह fifa है। और इसका मुख्यालय की बात की जाए कि fifa का मुख्यालय क्या है तो ज्यूरिक, जी हाँ, स्विट्जरलैंड, ज्यूरिक स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। और इसकी स्थापना दोस्तों 1904 में की गई थी। तो दोस्तों यहाँ से भी क्वेश्चन पूछे जा सकते हैं कि जो fifa है, fifa का मुख्यालय कहाँ है? ज्यूरिक स्विट्जरलैंड में है। इसकी स्थापना कहाँ की गई, कब की गई? तो 1904 में इसकी स्थापना की गई। इसकी फुल फॉर्म क्या है? तो federation international de football association. आपको तमाम ये फैक्ट पता होना चाहिए क्योंकि एग्जामिनर यहाँ से क्वेश्चन पुटअप करता है। फिर बात करते हैं कि जो फुटबॉल होता है, फुटबॉल खेल के अंदर खिलाड़ियों की कुल संख्या कितनी होती है? तो दोस्तों खिलाड़ियों की संख्या के ऊपर बात की जाती है तो फुटबॉल के अंदर 11 खिलाड़ियों की संख्या होती है। और दोस्तों अब बात करते हैं भारत के संदर्भ में, तो भारत का पहला जो फुटबॉल क्लब था वह कौन सा है? तो मोहन बागान फुटबॉल क्लब। जी हाँ, भारत का पहला, जी हाँ, जो है मोहन बागान फुटबॉल क्लब है, यह भारत का पहला फुटबॉल क्लब है। भारत का पहला फुटबॉल क्लब, पहला क्लब जो कि दोस्तों मोहन बागान फुटबॉल क्लब है। इसकी स्थापना 15 अगस्त अठारह सौ नवासी में होती है और कहाँ होती है? कोलकाता में होती है। तो आपको यह भी भारत के संदर्भ में पता होना चाहिए कि भारत का पहला फुटबॉल क्लब कौन सा है? मोहन बागान फुटबॉल क्लब, जिसकी स्थापना 15 अगस्त अठारह सौ नवासी को होती है और दोस्तों जो पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता में इसकी स्थापना की जाती है। चलिए अब बात करने वाले हैं कि जो इससे 2022 में जो फीफा वर्ल्ड कप हुआ है, इसके जो मुख्य मुख्य क्वेश्चन आपको कौन से पूछे जा सकने की उम्मीद है, इस आधार पर हम यहाँ पे क्वेश्चनों पे बात करने वाले हैं। तो चलिए पहले क्वेश्चन पर बात करें तो पहला क्वेश्चन पूछा गया है, फुटबॉल टूर्नामेंट फीफा विश्व कप 2026 का आयोजन कहाँ किया जाएगा? तो दोस्तों 2022 का भी आयोजन जो किया गया है वह Qatar दोहा में हुआ है, जबकि यहाँ पे क्वेश्चन पूछा गया है 2026 में, तो 2026 का आयोजन कहाँ किया जाने वाला है? तो दोस्तों बात की जाए कि 2026 में जो जो फीफा विश्व कप होने वाला है उसका तीन शहरों में आयोजन किया जाने वाला है। तो वह है मैक्सिको, मैक्सिको में होगा, अमेरिका में होने वाला है और कनाडा, इन तीनों शहरों में इसका आयोजन किया जाने वाला है। तो आपका ऑप्शन नंबर डी सही होने वाला है। चलिए अगले क्वेश्चन पर बात करें। अगला क्वेश्चन, अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करते हैं। 18 दिसंबर 2022 को किस देश ने फ्रांस को हराकर फीफा फुटबॉल विश्व कप 2022 का खिताब अपने नाम किया है? तो दोस्तों जो 2022 में है आप सभी को पता है, Argentina टीम ने पेनल्टी शूट आउट में चार दो से चार दो से फ्रांस को हराकर, जी हाँ, चार दो से फ्रांस को हराकर जो यह खिताब जीत चुके हैं अर्जेंटीना टीम ने। चलिएगा अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करते हैं। तो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, बाईसवें फीफा विश्व कप का फाइनल मैच किन दो देशों के बीच खेला गया? तो दोस्तों जो बाईसवें फीफा विश्व कप का फाइनल मैच है फ्रांस और अर्जेंटीना के मध्य खेला गया। आपका ऑप्शन नंबर सी सही होने वाला है। चलिए अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करते हैं। तो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आप सभी के सामने है कि Qatar में आयोजित बाईसवें फीफा विश्व कप का नारा क्या था? तो दोस्तों बाईसवें फीफा विश्व कप का नारा है नाउ इज ऑल. जी हाँ, नारा है जो नाउ इज ऑल है। और दोस्तों अब बात करते हैं अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर। अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है आपसे कि अब तक किस देश ने सर्वाधिक फुटबॉल विश्व कप जीते हैं? तो यहाँ पे इस संदर्भ में है क्वेश्चन पूछा गया है। तो जो सर्वाधिक फुटबॉल विश्व कप जीते हैं वह ब्राजील है। और ब्राजील ने जो अब तक पांच बार, जी हाँ, ब्राजील ने पांच बार पांच बार जीत चुकी है। जी हाँ, ब्राजील जो फीफा विश्व कप है पांच बार जीत चुकी है। तो आपको यह भी पता होना चाहिए कि ब्राजील ने सर्वाधिक विश्व कप जीते हैं, लेकिन कितने जीते हैं, पांच बार जीत चुकी है, ये आपको पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करें तो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Qatar में आयोजित बाईसवें फीफा विश्व कप का आधिकारिक शुभंकर क्या था? तो यहाँ पे दोस्तों जो अभी हाल ही में 2022 में फीफा विश्व कप का सफल आयोजन किया जा चुका है, इसमें आधिकारिक शुभंकर क्या रखा गया है? तो दोस्तों यहाँ पे शुभंकर से क्वेश्चन पूछा गया है, तो शुभंकर दोस्तों लाइव को रखा गया है। जी हाँ, लाइव को यह शुभंकर रखा गया है। और दोस्तों लाइव की बात करें तो यह अरबी भाषा का शब्द है। जी हाँ, लाइव है जो अरबी भाषा का शब्द है, आपको यह भी पता होना चाहिए, अरबी भाषा का शब्द है, आपको यह एक्स्ट्रा फैक्ट भी पता होना चाहिए। चलिए आगे बढ़ते हैं और आपका ऑप्शन नंबर बी होने वाला है। आगे बढ़ते हैं और अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करते हैं। तो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है आप सभी के सामने कि फुटबॉल की सबसे बड़ी संस्था FIFA, जिसकी फुल फॉर्म है federation international de football association, का मुख्यालय कहाँ है? तो दोस्तों ज्यूरिख स्विट्जरलैंड। जी हाँ, स्विट्जरलैंड के अंदर, स्विट्जरलैंड के अंदर इसका मुख्यालय है। तो आपको यह पता होना चाहिए कि जो FIFA है इसकी मुख्यालय कहाँ पे है, तो ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। ऑप्शन नंबर ए सही होने वाला है। चलिए आगे चलते हैं और अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करते हैं। तो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, Qatar में आयोजित बाईसवें फीफा विश्व कप का आदर्श वाक्य क्या है? तो आदर्श वाक्य पूछा गया है, तो दोस्तों आदर्श वाक्य है एक्सेप्ट अमेजिंग, तो आपका ऑप्शन नंबर ए सही होने वाला है। और दोस्तों यहाँ पे आपसे नारा से पूछा जाता है कि जो 2022 में बाईसवें फीफा विश्व कप का नारा क्या था, तो नारा होने वाला है नाउ इज ऑल. तो दोस्तों यहाँ से आपको कंफ्यूजन नहीं होना है, जब नारा की बात की जाती है तो नाउ इज ऑल है, और आदर्श वाक्य की बात की जाती है तो एक्सेप्ट अमेजिंग आदर्श वाक्य है जो कि 2022 फीफा विश्व कप का रखा गया है। चलिए अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करें तो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि फुटबॉल की सबसे बड़ी संस्था FIFA की स्थापना कब की गई? तो दोस्तों इसकी स्थापना कब की गई, तो स्थापना इसकी 1904 में, जी हाँ 1904 में होती है। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो इसका मुख्यालय ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, ज्यूरिख स्विट्जरलैंड में है, आपको यह भी पता होना चाहिए। तो आपका ऑप्शन नंबर बी सही होने वाला है। चलिएगा अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर बात करें तो अगला इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि वर्ष 2018 का फुटबॉल विश्व कप किस देश ने जीता था? तो 2018 का जो फुटबॉल विश्व कप है फ्रांस ने, जी हाँ जो विश्व कप है 2018 का फ्रांस ने जीता था। चलिए अगले इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पर और आज के अंतिम क्वेश्चन पर बात करते हैं कि बाईसवें फीफा विश्व कप का आयोजन 20 नवंबर से 18 दिसंबर 2022 तक किस देश में किया गया है? तो Qatar के अंदर जो 2022 में बाईसवें फीफा विश्व कप का सफल आयोजन किया जा चुका है, जिसमें Argentina ने दोस्तों फ्रांस को <clears throat> सॉरी दोस्तों 2022 के फीफा विश्व कप में Argentina ने फ्रांस को 4-2 पेनल्टी शूट आउट में हराकर यह खिताब जीता है। और हमने जो FIFA world cup 2022 से दोस्तों सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पे या फैक्ट पे जहां से आपके आगे आने वाली एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जा सके हैं, जा सकते हैं, वहां पे उन सभी फैक्टों के या क्वेश्चनों पे चर्चा कर ली। तो दोस्तों आपको आज का सेशन अच्छा लगा है तो ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। और हाँ, यदि आज ही आप हमारे चैनल से जुड़े हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन पर प्रेस कर दीजिएगा, ताकि इसी प्रकार की हमारी आने वाली वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सही समय से मिल सके और समय पर आप वीडियो देखकर दोस्तों आप आने वाली एग्जाम की प्रिपरेशन सही तरीके से कर सके। तो धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं अगले सेशन के साथ। जय हिंद, जय भारत।